जय श्री कृष्ण। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आपने भगवान के भोग लगाते समय ये सुना होगा या कभी कहा होगा, दुर्योधन घर मेवा त्यागी, साग विदुर घर पायो मेरे मोहन। क्या आप जानते हैं कि ये क्यों कहा जाता है? आज हम आपको बताते हैं कि इस कथन के पीछे का प्रसंग क्या है। महाभारत के पहले जब भगवान श्री कृष्ण पांडवों की तरफ से संधि करने हस्तिनापुर गए तो महाराज धृतराष्ट्र ने सेवकों को आज्ञा दी कि कृष्ण के स्वागत की तैयारी करो और छप्पन भोग बनाया जाए। उन्होंने सोचा कि कृष्ण को प्रसन्न करके अपनी तरफ मिला लेंगे और अपनी बात मनवा लेंगे। धृतराष्ट्र की ये सेवा के पीछे कुभाव था और कुभाव से सेवा करने वाले पर भगवान कभी प्रसन्न नहीं होते। सेवा हमेशा सद्भाव से करनी चाहिए। प्रभु का हस्तिनापुर में आगमन हुआ। श्री कृष्ण भगवान ने कहा, धृतराष्ट्र, मैं द्वारिका के राजा की हैसियत से नहीं अपितु पांडवों का दूत बनकर आया हूँ। पांडवों का नाम सुनते ही दुर्योधन ने भगवान का अपमान कर दिया। दुष्ट दुर्योधन ने भगवान का अपमान करते हुए कहा कि भीख मांगने से राज नहीं मिलता, सुई की नोक रखी जा सके उतनी भी भूमि मैं पांडवों को नहीं दूंगा। मैं युद्ध के लिए तैयार हूँ। संधि कराने के प्रयत्न में भगवान श्री कृष्ण सफल ना हो सके। धृतराष्ट्र ने भगवान से कहा कि इन भाइयों के झगड़े से आप दूर ही रहें, आपके लिए छप्पन भोग तैयार है, आराम से भोजन कीजिए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि तुम्हारे घर का अन्न खाने से तो मेरी बुद्धि भी भ्रष्ट हो जाएगी। पापी के घर का अन्न खाने से किसी भी व्यक्ति की बुद्धि भ्रष्ट हो सकती है। छप्पन प्रकार की खाद्य वस्तुएं भगवान के लिए तैयार की गई थी, किंतु फिर भी उन्होंने खाने से इनकार कर दिया। द्रोणाचार्य ने तब पूछा कि आप सभी का आमंत्रण इनकार कर रहे हैं तो फिर कहाँ खाने जाएंगे? भोजन का समय हो गया है, कहीं ना कहीं तो भोजन करना ही पड़ेगा। यदि दुर्योधन के यहाँ भोजन करने में आपको कोई इतराज है तो आप मेरे घर चलिए। भगवान ने उनसे भी इनकार कर दिया और कहा कि मेरा एक भक्त गंगा किनारे पर रहता है, मैं उसी के घर भोजन करूंगा। भगवान ने सोचा कि विदुर जी दीर्घ काल से मेरी प्रतीक्षा कर रहे हैं, तो मैं आज उनके पास ही चला जाऊं और भोजन करूं। और इधर विदुर जी सोच रहे हैं कि मैं अभी तक अपात्र ही रह गया, अतः मेरे घर भगवान आते ही नहीं। परंतु बिना बुलाए ही भगवान आज विदुर जी के द्वार पर आ खड़े हुए। विदुर जी घर में कीर्तन कर रहे थे। भगवान बाहर प्रतीक्षा करते हुए इंतजार कर रहे थे। कड़ी भूख लग रही थी। भगवान सोच रहे थे कि कब इनका कीर्तन समाप्त होगा। अंत में व्याकुल होकर भगवान श्री कृष्ण ने झोपड़ी का द्वार खटखटाया और कहा, चाचा जी मैं आ गया हूँ, कीर्तन।
विदुर जी ने कहा, हे देवी, द्वारिकानाथ जी आए हैं ऐसा लगता है। द्वार खोलने पर चतुर्भुज नारायण के दर्शन हुए। अति हर्ष के आवेश में विदुर सुलभा आसन तक न दे सके, तो प्रभु ने स्वयं अपने हाथों से आसन बिछा लिया और विदुर जी को हाथ पकड़कर अपने पास बिठा लिया। भगवान ने कहा, मुझे भूख लगी है, भोजन परोसो। विदुर जी सोचने लगे कि भगवान का स्वागत कैसे करें। वे दोनों तपस्वी थे और केवल भाजी ही खाते थे। उन्हें संकोच हो रहा था कि कृष्ण को भाजी कैसे खिलाएं। इतने में तो भगवान ने चूल्हे से भाजी का बर्तन उतार लिया और खाने भी लगे। स्वादिष्टता और मिष्टता वस्तु में नहीं, प्रेम में है। भगवान को दुर्योधन के घर के मिष्ठान अच्छे नहीं लगे, किंतु विदुर जी के घर भाजी खाई। अतः लोग आज भी गाते हैं, दुर्योधन घर मेवा त्यागी, साग विदुर घर पायो मेरे मोहन। आशा करते हैं कि ये प्रसंग आपको अच्छा लगा होगा। कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।